लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाई थी कि लड़की को इम्प्रेस करने के लिए सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरी होता है, तो उसके कमेंट सेक्शन में बहुत लोगों ने लिखा कि पैसा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर पैसा है तो लड़की अपने आप आपके पास आ जाएगी। तो आज ये वीडियो बना रही हूँ, क्या पैसे से प्यार खरीदा जा सकता है? क्या आपके पास पैसा हो तो लड़की अपने आप आ जाएगी, या पैसे हैं तो लड़का भी ज़रूर हाँ कर देगा? क्या पैसे का सच्ची में प्यार के साथ कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप है? चलिए बात करते हैं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दो और ये वीडियो ज़रूर शेयर करो। तो पहले बात कर रहे थे कि क्या पैसा और प्यार रिलेटेड है। डेफिनेटली जो फर्स्ट इंस्टेंट या पहला अट्रैक्शन है उसके अंदर पैसा इंप्रेस कर सकता है। जब मैं अच्छे ब्रांडेड कपड़े पहनूंगी, अच्छा इंप्रेशन होगा मेरा, if I look good, मैंने अच्छी अच्छी चीज़ें पहन रखी होंगी, मैं पैसे की शोशा दिखाऊंगी, तो डेफिनेटली आप पहली बार मेरे से ज़रूर अट्रैक्ट हो जाओगे। आपको लगेगा डॉक्टर तो बहुत अच्छी हैं, ये चीज़ तो बहुत अच्छी है, अरे यार बहुत पैसा कमाती है। Definitely you will get attracted. आप मेरे पास भी आना चाहोगे। हो सकता है सेक्सुअल अट्रैक्शन की डायरेक्शन में भी हो जाए, हो सकता है हम शादी तक के वादे करने लग जाएँ, बट अल्टीमेटली जो कंफर्ट लेवल अंडरस्टैंडिंग से आता है, जो बातचीत से आता है, जो हमारे विचार मिलने चाहिए, हमारी अंडरस्टैंडिंग मिलनी चाहिए लॉन्गर टर्म रिलेशनशिप के लिए, वो पैसा नहीं दे सकता। वो बोलते हैं ना, पहली चमक या पहली शोशा डेफिनेटली पैसा देता है, लेकिन वो जो लंबे वादे हैं, जो दुनिया में साथ साथ जीने मरने की चीज़ें हैं, जो हम साथ में एक दूसरे को कंफर्ट लेवल प्रोवाइड करते हैं, जो प्यार की हम बात करते हैं, वो धीरे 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 ना फीका पड़ने लगता है जब पैसा होने के बावजूद वो कंफर्ट नहीं आता। बहुत से ऐसे रिलेशनशिप में जहाँ मैं काउंसलिंग करती हूँ, स्पेशली कपल काउंसलिंग में, तो ऐसा नहीं है कि हस्बैंड वाइफ के पास पैसा नहीं होता, बहुत पैसा होता है उस कपल के पास, लेकिन वाइफ सफोकेट कर रही होती है या हस्बैंड सफोकेट कर रहा होता है, क्योंकि उसे लगता है कि ये मेरी रिस्पेक्ट ही नहीं करती यार, हमारे घर में इस चीज़ में इज्जत ही नहीं है, मेरे को फ्रीडम ही नहीं है, मैं ये कर ही नहीं पाती। जब ये सब चीज़ें रहेंगी ना तो मनी आप कितना भी प्रोवाइड कर दो उसको फुलफिल नहीं किया जा सकता। अब वही पैसा वो काउंसलिंग सेशन दे के कर रहे होते हैं या वही पैसा वो बाहर शॉपिंग करके कर रहे होते हैं, वो सिर्फ टेम्परेरी हैप्पीनेस देगा, बट अल्टीमेटली अगर आप दो पर्सन एक दूसरे के विचार नहीं मिला पा रहे हो या एक दूसरे की स्किन के साथ कंफर्टेबल नहीं हो, एक दूसरे के एक्शंस के साथ कंफर्टेबल नहीं हो, तो पैसा कितना भी हो वो वहाँ पे काम नहीं करता। फिर वहाँ से ना अनसेटिस्फेक्शन का सर्कल शुरू होता है। पैसे के से दूसरा काम होगा, फिर तीसरा गलत काम होगा, फिर वो किसी और के साथ होगा, तो अल्टीमेटली वो नेगेटिव नेगेटिव ही है। इसलिए आज आप पैसे के बल पे किसी को अपनी तरफ इंप्रेस कर रहे हो या किसी की तरफ इंप्रेस हो रहे हो, समझ लेना ये लॉन्गर टर्म आपको दुख ही देने वाला है। आशा करती हूँ मेरे विचार आपको समझ में आए होंगे और चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपके दिमाग में कुछ और चीज़ है जो आप मुझे बताना चाहें या समझाना चाहें तो उसे कमेंट सेक्शन में लिख भेजें।